हेलो अब्रिवन कैसे आप सभी उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे तो दोस्तो आज की इस वीडियों में बात करेंगे एरपूर्ट अथियोटी और इंडिया की तरप से आजुकी आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी गुड नियूस के बारे में जहाँ पे आप स पास वाले केंडिडेट यहाँ पे आवेदन करेंगे और उनको बीना किसी परिख्या और इंटर्व्यू के फिजिकल के अधार पे चैन दिया जाएगा क्योंकि यहाँ पे जो नंबर और विकेंसी हैं और जो नंबर और पूश्टे हैं वो काफी अच्छी हैं आपको बता एरपोर्ट के अंदर ट्रॉली होती है जिसमें सामान रखा जाता है उसी से जुड़ा काम आपको यहाँ पे मिलने वाला है इसके लिए आपका केबल और केबल फिजिकल होगा अभी हम ओफीसल विबसाइट पे हैं आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं यहीं से आपको आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं AAICLAS यानि कि यहाँ पे AAI Airport Authority of India Cargo Logistics and Allied Services Company Limited यहाँ से आपकी विकेंसी निकल के आई हुई है अठरा से लेकर 32 साल तक के कैंडिडेट आवेधन करेंगे अप्लिकेशन फीस के बारे में आपको आगे जानकारी दी जाएगी आवेधन आप उस दोनों के टेगरी के उमीदवार इन भरतियों के लिए आवेधन कर सकते हैं घर बैठे आप लोग कैसे आवेधन करेंगे इसके बारे में जानकारी को देखने के लिए चैनल के साथ आगे इस वीडियो में बने रहें इस वीडियो को लाइक करते हैं और चैनल को सब्सक् सकते हैं और डेट भी देख सकते हैं 27 साथ 2023 यानि कि 27 जुलाई के दिन ये अनोडिकेशन आउट किया गया है AAI Cargo Logistics and Allied Services Company की तरफ से ये आपको जो ये तो जॉब प्रवाइड कराते हैं ये 100 परसेंट यहां पे आप Airport Authority of India के साथ यहां पे जुड़ी हुई कमपनी है यहां पे देखें Engagement of Trolley Retriever at Chennai Airport of AAI Cargo Logistics and Allied Services Company Limited यानि कि यहां पे आपको Chennai Airport के लिए Trolley Retriever की पोस्ट वेकेंसी के उपर भरतियों के अनोडिकेसन देखने को मिलेंगे अगर हम category wise वेकेंसी की बात करें और place और पोस्टिंग की तो आप लोग यहां पे देख सकते हैं नेम और पोस्ट यहां पे आपको Trolley Retriever की मिलेगी जहां पे टोटल आपको 105 वेकेंसी मिलेंगी इसके बात करते हैं अप्लीकेसन फीस के बारे में देख सकते हैं जो की यहां पे जर्नल OVC के अप्लीकेसन चार्ज उनका नहीं लगेगा इंपोर्टन डेट की बात करते हैं तो ओपनिंग डेट है 2 अगस्त की और आविदन करने की जो आखरी डेट है हो है 31 अगस्त 2023 की आप यहां पे थोड़ा सा एलेजबिल्टी में ध्यान से समझेगा एसेंटियल क्वालिफिकेसन केबल और केबल 10 पास से आनिकी 10 पास से तो आविदन कर सकते हैं एज लिमिट के बारे में बात करें तो 18-23 से आपकी उम्र कम से कम 18 और अधिक सधिक 27 साल की होनी चाहिए तो आप लोग आविदन कर पाएंगे फिजिकल इंपोर्टेंट है इसलिए फिजिकल के बारे में जानकादी दी गई है 167 से कम आपकी हाइट न हो 55 किलो से कम आपका वेट न हो 84 सेंटिमीटर का कम से कम आपका चेस्ट हो और 5 सेंटिमीटर का उसके अंदर फुला हो इसके बाद यहाँ पे देखे विजिवल रिक्यूटमेंट यानि की दिखाई क्या देना चेहे आपका यहाँ पे 6x6 बिथ ग्लासेस के साथ और नियर विजन एन 5 आपका बिथ इच आइस बिथ आउट ग्लासेस के साथ हेरिंग की बात कहें तो नॉर्मल है और फिजिक गुर फिजिक आपका यहाँ पे मागा गया है दिस्क्वालिफिकेशन के कारण क्या होंगे पहले तो यहाँ पे आपका डेफोर मिटी हो गया बीकनेस और सोल्डर हो गया रिष्ट हो गया हिप हो गया नी हो गई और यहाँ पे body parts के बारे में बताया गया है physical fitness for the job of trolley retriever will be considered as disqualification, यानि कि यहाँ पे physical fitness ही आपका matter करेगा qualification और disqualification के लिए, उसके बाद आपकी उम्र के बारे में बात करी गई है, journal condition देखे, जो यहाँ पे nationality है, candidate must be a citizen of India, यानि कि आप भारत के नागरिक है तो आभी दन कर सकते हैं, बाकी यहाँ पे देख सकते हैं, 1823 से आपको उम्र में छूट भी मिलेगी, बेतन क्या रहेगा, total आप देखे, basic पे आपका 10,000 का है, HR आपको 2700 मिलेगा, और यहाँ पे other जो यहाँ पे जुड़े हुए हैं, जैसे कि special pray हो गया, uniform washing allowance हो गया, outdoor medical allowance हो गया, यह सारे के सारे जो charges हैं, वो जुड़ के आपको total 21,300 के लगभग बेतन आपको देखने को मिलेगा, उसके बाद देखे, P.E.A.P की बात करी गए, P.E.A.P is applicable on the basic pay of 10,000, यानि की जो P.E.A.P कटेगा, वो 10,000 में से आपका कटेगा, छुट्टियों की बात करें तो 18 दिन की आपको छुट्टी मिलेगी एक साल में, 12 दिन की आपको हाल पे leave मिलेगी, यानि की जो आधे दिन की छुट्टी होती है, इसके लापा यहाँ पे 9CL और 2RH बोला गया है, इसके बाद यहाँ पे आप लोग और भी कई सारी चीज़े यहाँ पे देख सकते हैं, कुल मिला के काफी अच्छी जॉब है, काफी अच्छा बेतन है इसके लिए आपको जरूर से जाना चाहिए selection process के बारे में बताया गया, देखे और केबल और केबल फिज़कल देखा जाएगा, फ़र यहाँ पे आपको how to apply के section मिलता है कैसे आवेदन करना, इसके बारे में आपको आगे जानकारी देने वाले हैं तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करें हैं एरपोर्ट की तरफ से आचुकी साल 2023 के लिए नई भरतियों के बारे में जिसका complete notification मैंने आप सभी को दिखा दिया है केबल और केबल 10 पास qualification वाले candidate आवेदन कर सकते हैं महिला पुरुष दोनों के लिए बहुत अच्छी vacancy आ चुकी है बेना किसी exam के सीधी भरती के अंतरगत आपका चैन होगा और इंडिया लेवल की जॉब भी मिल रही है 31 अगस तक आपको आवेदन करना है ओनलाइन तरीके से 11,300 रुपए आपका भीतन रहेगा अब आए वेबसाइट पे चलते हैं जहां से आपको complete information मिलने वाली है दोस्तों आपको आवेदन करने का लिंक पीडियो के डिस्किप्शन में दिया गया है आप लोग क्लिक करके इस मेंच पे आ सकते हैं यहां पे आने के बाद आप लोग देख सकते हैं कुछ जानकारी यहां पे जैसे की A, A, I, C, L, A, S की तरब से इसके बाद जब आप लोग यहां से नीचे आएंगे तो आपको इस वेकेंसी की complete information मिलेगी ट्रॉली रेट्रेवर की 105 वेकेंसी एक 30 अगस तक आपको आवेदन करने का समय 10th past qualification और इसके लाबा यहां से वेकेंसी के अंदर जो आपकी एज है कम से कम 18 और अधिक सदी 27 साल की और आपका जो चैनल फिजिकल मोड वेसिस आउनली आने की किबल और किबल फिजिकल के अधार पी किया जाएगा 21,300 तक बेतन आपका रहेगा और यहां पे जो जर्नल OVC EWS ने 250 और SCHT female के लिए बेलकुल फ्री इसके लाबा कैसे आप लोग आविदन कर सकते हैं और important link का section भी आपको यहां पे देखने को मिलेगा जहां पे आपको apply online download notification और official website का link के यहां पे देखने को मिलेगा तो यही complete detail है जो कि मैंने आपको provide करा दी बाकी other government job vacancies के लिए भी आप लोग आविदन कर सकते हैं यहां पे आपको complete जो link है वो देखने को मिल जाएगा आपको आ जाना है सरकारी रोजगार सौरी सरकारी job tv.com पे देख सकते हैं सरकारी job tv.com पे यहां पे आपको complete newly vacancies के जो notification वो देखने को मिलते हैं उम्मीद करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी मिलते हैं अगली वीडियो के साथ next update में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद